Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number one, find the squares of the following numbers using column method. Verify the result by finding the square using the usual multiplication. So here is question first, 25। तो ध्यान दीजिएगा, Column Method में, Column Method में जो तरीका होता है वो ये होता है कि जो टेंथ प्लेस का डिजिट होता है, मतलब कि टू, उसको मान लेते हैं a. Here let let a is equal to two and b को मान लेते हैं, बी इज इक्वल टू मान लेते हैं फाइव। ठीक है, ऐसा मानने के बाद ही हम सॉल्व करते हैं। ऐसा मानने के बाद हम क्या करते हैं कि बना लेते हैं तीन टेबल, सॉरी तीन कॉलम, राइट, तीन कॉलम बना लेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा फर्स्ट कॉलम ये, दूसरा कॉलम हो जाएगा ये, थर्ड कॉलम हो जाएगा ये। ओके, ठीक है, और यहाँ से हम इसको पार्टीशन कर देते हैं। तो ध्यान समझिएगा, ऐसा बनाने के बाद हम पहले वाले कॉलम में लिखते हैं ए का स्क्वायर, मीन्स जो टेंथ प्लेस का डिजिट रहेगा उसका स्क्वायर करेंगे, और बीच वाले में करेंगे टू टाइम्स ए बी, मतलब कि ए और बी को मल्टीप्लाई करके टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब दोगुना कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे करेंगे बी स्क्वायर, मीन्स जो यूनिट्स प्लेस पर डिजिट होगा उसका स्क्वायर कर देंगे। चलिए पहले स्क्वायर करते हैं, क्या मिलेगा, बी स्क्वायर करने पे क्या मिलेगा, मतलब कि फाइव का स्क्वायर करना है, मीन्स मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, सिंपल है। टू ए बी करना है, मतलब कि टू इंटू टू, ए की वैल्यू क्या है, टू है, इंटू फाइव इंटू फाइव निकाल लेते हैं, क्या मिलेगा, टू टू जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी मिल गया। उसके बाद ए स्क्वायर करना है, मीन्स टू का स्क्वायर करना है, मतलब कि फोर मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ से सिंपल है बिल्कुल। अब यहाँ से आप डायरेक्ट जो है लिख सकते हैं, सो ट्वेंटी फाइव का जो स्क्वायर होगा वो होगा, देखिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हमेशा, हम जो है राइट साइड से जो थर्ड कॉलम होता है, मतलब बी स्क्वायर वाला कॉलम, वहीं से हम यूनिट्स प्लेस को लेना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे फाइव ले लेंगे पहले यूनिट्स प्लेस, ठीक है। उसके बाद जो टेंथ प्लेस का डिजिट है उसको कुछ करना नहीं है, उसको ला करके बी वाले कॉलम वाले नंबर में ऐड कर देना है, मतलब प्लस टू कर देंगे, कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी टू हो जाएगा। अब जो ट्वेंटी टू होगा ये, इसका यूनिट्स प्लेस मतलब कि टू यहाँ ला कर रख देंगे, ठीक है। और जो यहाँ टेंथ प्लेस का डिजिट है उसको ला करके थर्ड फर्स्ट वाले कॉलम में ऐड कर देंगे, ऐड करेंगे मिलेगा सिक्स। अब इसको कहीं पर ले जाना नहीं है तो सिक्स को डायरेक्ट यहाँ पर रख देंगे, तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। और आप जानते ही हैं कि ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर कितना होता है, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव होता है। और यूजुअल multiplication से शो करना है, बोला है कि वेरीफाई करिए, वेरीफाई कर दीजिए जो रिजल्ट आया है by using, by finding the square using usual multiplication. तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल, ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव ये सिक्स ट्वेंटी फाइव आता ही है, तो यहाँ पर वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है। तो फर्स्ट वाला हो गया। अब चलते हैं सॉल्व करते हैं सेकेंड। तो यहीं पर कर लेते हैं सेकेंड इधर, तो इसमें भी ए और बी मानना पड़ेगा। तो यहाँ पर सेकेंड में क्या मानेंगे, ए इक्वल टू मान लेंगे थ्री और बी इक्वल टू मानेंगे क्या, सेवन, ठीक है। और यहाँ भी आपको कॉलम बनाना पड़ेगा, तो यहाँ भी आप कॉलम बना लीजिए।
ठीक है, तो हमने बना लिया A one first column, second and third. ठीक है, ऊपर से पार्टीशन कर दिया हमने। अब यहाँ पर पहले वाले में क्या करेंगे, पहले वाले में लिखेंगे ए स्क्वायर, दूसरे में लिखेंगे two into A into B, two A B. उसके बाद थर्ड में क्या लिखना है, बी स्क्वायर। तो बी स्क्वायर मतलब कि टेंस प्लेस का डिजिट है ये, सॉरी यूनिट्स प्लेस का डिजिट है ये। सेवन का स्क्वायर करेंगे यहाँ पर, तो बी स्क्वायर मतलब सेवन का स्क्वायर, और सेवन का स्क्वायर मतलब हो जाएगा फोर्टी नाइन। उसके बाद टू ए बी करना है, मतलब कि टू इंटू ए की वैल्यू क्या है, थ्री है, इंटू सेवन तो क्या हो जाएगा ये थ्री टू जा सिक्स और सिक्स सेवन जा फोर्टी टू। और यहाँ पे ए स्क्वायर करना मतलब कि थ्री का स्क्वायर करना मतलब कि नाइन हो जाएगा, राइट। अब हम क्या करेंगे, बस आपको करना क्या है ना कि बी स्क्वायर वाले कॉलम में से जो नंबर मिल गया है मल्टीप्लाई करने के बाद उसके यूनिट्स प्लेस को रखना स्टार्ट कर देंगे, मतलब कि आंसर लाना स्टार्ट कर देंगे। मतलब कि अब यहाँ से thirty seven, so thirty seven का स्क्वायर जो हो, हो जाएगा, यहाँ पे नाइन रख देंगे, ठीक है। ये जो नाइन होगा वो आंसर का जो थर्टी थर्टी सेवन का स्क्वायर का जो आंसर आएगा उसका यूनिट्स प्लेस आएगा यहाँ का, जो बी कॉलम का, बी स्क्वायर कॉलम का जो यूनिट्स प्लेस का डिजिट है वो। उसके बाद जो फोर होगा उसको हम ला करके इसमें ऐड कर देंगे, मतलब कि सेकंड कॉलम में जो रिजल्टेंट आएगा, मतलब कि फोर टू क्या हो जाएगा सिक्स एंड फोर। इसमें से आप देखेंगे कि यूनिट्स प्लेस क्या है, यूनिट्स प्लेस क्या है, सिक्स है, सिक्स को नीचे ला देंगे। उसके बाद से फोर, फोर को फिर ला करके इसमें रख देंगे, ऐड कर देंगे, जितना आएगा उसको यहाँ उतार देंगे। तो फोर और नाइन कितना हो गया, थर्टीन हो गया, यहाँ लिख देंगे थर्टीन। तो ये आपका क्या हो गया, स्क्वायर हो गया, थर्टी सेवन स्क्वायर। अब इसको वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, यूजुअल multiplication से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए थर्टी सेवन से यदि हम थर्टी सेवन मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलेगा, सेवन सेवन जा ट्वेंटी, सेवन सेवन जा ट्वेंटी वन का one, two carry over, seven three जा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन और टू ट्वेंटी वन एंड टू हो जाएगा ट्वेंटी थ्री हो जाएगा ये। उसके बाद हो जाएगा टू थ्री वन, यही आएगा, तो वन और ये हो जाएगा सेवन, सॉरी सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन होगा यहाँ पे। अच्छा यहाँ पे मिस्टेक हो गया बहुत, सॉरी। तो यहाँ पर हम यदि थर्टी सेवन का थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होगा ना, और फोर कैरी ओवर हो जाएगा सेवन थ्री जा seven seven twenty one, twenty one and four twenty five. अब ये हो जाएगा टू फाइव फिर नाइन, और यहाँ पे नाइन हो जाएगा, और ये नाइन फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टीन सिक्सटीन हो जाएगा। अच्छा भाले यार, तुम गलती कर रहे हो।
थर्टी सेवन में थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई कर लेंगे यूजुअल multiplication. तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का nine, four carry over and seven three जा twenty one and four twenty five and three seven जा ट्वेंटी वन का one, two carry over, three three जा नाइन एंड टू इलेवन, नाइन हो जाएगा यहाँ पे और फाइव वन सिक्स हो जाएगा, फिर टू वन थ्री हो जाएगा वन, तो वन थ्री सिक्स नाइन ऐसे भी आ रहा है और बिल्कुल यहाँ पर वही रिजल्ट है, तो सो वेरीफाइड है यहाँ पर, तो लिख देंगे यहाँ पर कि हेंस वेरीफाइड। अब चलते हैं, इसका सेकंड हो गया थर्ड पार्ट करने, तो यहाँ मैं इसको इरेज कर देते हैं। यदि आपको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो अब यहाँ पे करते हैं थर्ड वन। तो सबसे पहले क्या करना होता है, जो टेंस प्लेस है उसको मान लीजिए ए, तो लेट ए बराबर, मतलब यहाँ पर हम लेट कर सकते हैं, let let A is equal to five and B is equal to four, ठीक है। और हम यहाँ पे इसके बाद बना लेंगे कॉलम, ठीक है। ओके, तो हमने बना लिया यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर तीन कॉलम बनाएंगे, तो फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड, ऊपर से एक पार्टीशन कर देंगे छोटा सा। तो ध्यान दीजिएगा, पहले वाले में लिखेंगे ए स्क्वायर और बीच वाले में लिखेंगे two into A into B और थर्ड वाले में लिखेंगे बी स्क्वायर, राइट। तो बी स्क्वायर मतलब कि फोर का स्क्वायर, तो यहाँ पे कर लेंगे फोर स्क्वायर मीन्स मिल जाएगा सिक्सटीन। उसके बाद से two into A into B करेंगे means five into four, five into four means मिल जाएगा फाइव या टेन एंड फोर्टी हो जाएगा ये। उसके बाद ए स्क्वायर करेंगे मतलब ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, फाइव स्क्वायर मतलब कि क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अब करना क्या है यहाँ पे देखिए, अब आंसर लिखना शुरू करेंगे, मतलब कि यहाँ पर अब डायरेक्ट जो है सो फिफ्टी फोर का स्क्वायर जो होगा वो ये होगा कि यहाँ से जो बी स्क्वायर का कॉलम है वहां से स्टार्ट करेंगे और यूनिट्स प्लेस जो भी आएगा उसको हम रखते जाएंगे, तो सिक्स हो जाएगा। और जो टेंस प्लेस का डिजिट है उसको लाकर इसमें ऐड कर देंगे केवल, तो प्लस वन कर दें। जो अब यहाँ पर रिजल्ट मिलेगा फोर्टी वन, उसका अब यूनिट्स प्लेस जो है मतलब कि वन है यूनिट्स प्लेस का नंबर यहाँ पे उतार लेंगे और जो फोर है आगे ले जाकर के ऐड कर लेंगे, मतलब कि प्लस फोर करेंगे, यहाँ पे क्या मिलेगा ट्वेंटी नाइन मिल जाएगा और ट्वेंटी नाइन हम डायरेक्टली यहाँ पे उतार लेंगे, ठीक है, क्योंकि अब इसमें तो नाइन उतार करके और टू को कहीं ले, ले जाना है नहीं, क्योंकि और कॉलम तो इधर है नहीं। ओके, ट्वेंटी नाइन को डायरेक्टली यहाँ पे ट्वेंटी नाइन उतार लेंगे, तो हमारा आ गया टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटीन। अब हम यहाँ पर देखेंगे यूजुअल multiplication से फिफ्टी फोर की वैल्यू क्या आती है। यदि हम यहाँ पर फिफ्टी फोर में मल्टीप्लाई करें फिफ्टी फोर से, देखिए फोर फोर जा फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, सिक्स वन कैरी ओवर, फोर फाइव जा ट्वेंटी और वन ट्वेंटी वन, ठीक है, फाइव फोर जा ट्वेंटी का zero, two carry over and five five जा twenty five and two twenty seven. यदि ऐड करेंगे तो मिलेगा सिक्स वन और सेवन टू नाइन एंड टू। देखिए यूजुअली एकदम सेम आ रहा है, यूजुअल multiplication से भी सेम आ रहा है, वही चीज़ जो Column Method से आ रहा है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हेंस वेरीफाइड।
ठीक है, अब यहाँ पे करेंगे हम fourth part and the last part, sorry fifth part भी है, खैर 71 करते हैं। तो यहाँ पर हम मान लेंगे पहले let A equal to seven, A equal to seven and B equal to one. ठीक है, यहाँ बना लेंगे अब तीन कॉलम पहले, okay, first column, second column and third column. ठीक है, अब यहाँ पे ऊपर से पार्टीशन कर दे छोटा सा। उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं फर्स्ट कॉलम में ए स्क्वायर मीन्स जो, जो टेंस प्लेस का डिजिट होता है उसका स्क्वायर, फिर two into A into B, उसके बाद से थर्ड कॉलम में लिखते हैं बी स्क्वायर। तो बी स्क्वायर करेंगे तो वन का स्क्वायर क्या होगा, वन का स्क्वायर तो वन ही होगा। उसके बाद सेवन का ये करेंगे two into seven into one करेंगे तो ये क्या आएगा, सेवन टू जा फोर्टीन आएगा, डेफिनेटली इसे रख देंगे। ए स्क्वायर क्या आएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन स्क्वायर क्या आएगा फोर्टी नाइन। अब क्या करना है कि हमें आंसर लिखना है, मीन्स सेवेंटी, सो यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी वन का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, हम इधर से बी स्क्वायर वाला जो कॉलम है वहां से स्टार्ट करेंगे, तो यहाँ पर एक ही डिजिट है, केवल वन है, तो इसी को मानेंगे यूनिट्स प्लेस, बिल्कुल यूनिट्स प्लेस है ही ये, तो वन को उतार लेंगे एज इट इज. और इसमें कुछ नहीं है जो इधर ऐड करना है। ठीक है, जब टू डिजिट का नंबर होता है तभी इधर ले जाकर के ऐड करते हैं। अब यहाँ पे फोर है, यूनिट्स प्लेस का डिजिट फोर रख देंगे यहाँ पे। अब जो वन है इसको ले जाकर के right hand left hand side में ऐड कर देंगे प्लस वन, तो ये मिल जाएगा आपका फिफ्टी, यहाँ लिख देंगे फिफ्टी। तो हमें मिल गया ये फाइव थाउजेंड फोर्टी वन, ये आपका सेवेंटी वन का स्क्वायर है। तो बाय यूजुअल multiplication देख लेते हैं क्या मिलता है। तो सेवेंटी वन में यदि मल्टीप्लाई करेंगे सेवेंटी वन से तो वन वन जा वन, वन सेवन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। ठीक है, अब यहाँ पे आ जाएगा वन सेवन सेवन फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन का फोर हो जाएगा, one carry over and nine में ऐड करेंगे तो टेन मिल जाएगा, जीरो हो जाएगा और फोर वन फाइव हो जाएगा। मतलब ये फाइव थाउजेंड फोर्टी वन देखिए इसमें भी आ रहा है और यहाँ भी वही है, तो हेंस वेरीफाइड आल्सो। ठीक है, तो हमने ये फोर्थ पार्ट भी कर लिया। अब करते हैं fifth one and ninety six. तो यहाँ से इरेज कर लेते हैं। ठीक है, ओके, तो यहीं पर हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पर कर लेते हैं फिफ्थ वन। इसमें भी मान लेंगे let A is equal to tens place का डिजिट क्या है नाइन, ए इज इक्वल टू हमेशा आप मानेंगे क्या टेंस प्लेस का डिजिट, और बी बराबर मानेंगे यूनिट्स प्लेस का डिजिट सिक्स। उसके बाद आप यहाँ पे टेबल बना लेंगे एक सिंपल एक टेबल, बीच में थोड़ा सा चौड़ा कर देंगे ज़्यादा क्योंकि बीच में टू ए भी रहता है ना। ओके, तो यहाँ पर ए स्क्वायर करेंगे, टेंस प्लेस का जो डिजिट है उसका स्क्वायर करेंगे और यहाँ पे two into A into B कर देंगे और उसके बाद से थर्ड वाले में बी स्क्वायर। तो बी स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा सिक्स स्क्वायर मीन्स मिल जाएगा थर्टी सिक्स। उसके बाद टू ए बी करना है, means two into nine into six करना है। अब इसको मल्टीप्लाई करना है तो देखिए टू में पहले सिक्स करिए, सिक्स टू ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व नाइन जा वन हंड्रेड एट हो जाएगा, ठीक है, ये मिल जाएगा वन हंड्रेड एट। उसके बाद ए स्क्वायर करेंगे, मीन्स यहाँ पे नाइन के स्क्वायर करेंगे, मीन्स मिल जाएगा नाइन नाइन जा एट्टी वन। अब यहाँ पे आंसर लिखना स्टार्ट करेंगे, मतलब कि नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर। सो 96 स्क्वायर क्या होगा, देखिए यहाँ पर थर्ड कॉलम में बी स्क्वायर वाले कॉलम में देखेंगे जो नंबर होगा उसका यूनिट्स प्लेस हम रख देंगे डायरेक्ट यहाँ पर। उसके बाद से जो टेंस प्लेस का डिजिट होगा उसको ला करके सेकंड वाले कॉलम में प्लस कर देंगे। उसके बाद से जो रिजल्टेंट नंबर बनेगा, मतलब कि एट थ्री क्या हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा, और यहाँ पे कैरी ओवर ऐड करेंगे वन वगैरह वन, वन हंड्रेड इलेवन जो बनेगा उसका यूनिट प्लेस का नंबर जो है यहाँ रख देंगे। यहाँ पे यूनिट प्लेस क्या है, वन है, और टेंस और हंड्रेड से जो बनने वाला नंबर है इलेवन, इसको ला करके इधर ऐड कर देंगे, मतलब प्लस इलेवन कर देंगे, ठीक है। मतलब ये पूरा नंबर ही बना करके यहाँ पे लाकर ऐड करना है। तो ये हो जाएगा कितना, टू और एट वन, ये वन वन टू हो जाएगा, और एट वन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, नाइन्टी टू आ जाएगा। यहाँ लिख देंगे नाइन्टी टू। ये आपका आ गया आंसर, ये आपका क्या है, आंसर है। तो हम यूजुअली यदि multiplication करेंगे तब भी यही आएगा, और हम देख लेते हैं यूजुअल multiplication से भी। सिक्स जो होता है थर्टी सिक्स का सिक्स हो जाएगा, three carry over, and six nine जा fifty four, fifty four and three fifty seven. Nine से करेंगे तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर का four, five carry over, and nine nine जा eighty one, eighty one and five eighty six. यहाँ से हो जाएगा सिक्स और सेवन फोर इलेवन का one, one carry over, and six five eleven, one twelve का two, one carry over and eight one nine. देखिए वही आ गया, मतलब कि हमें वेरीफाई भी कर लिया हमने यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है फाइव के फाइव क्वेश्चंस, और आपने देख लिया कि क्या तरीका है, कैसे करते हैं। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ लिखिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों को। Thank you so much for watching, bye.